हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमेंद्र शर्मा, आपका स्वागत करते हैं यूट्यूब चैनल Paper Hacker पे बच्चों। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में, आज की इस वीडियो में बच्चों हम आपके लिए लेके आए हैं Bsc 2nd year का, ठीक है। Bsc 2nd year का Physics का पेपर है, Physics का सेकंड पेपर है बच्चों, ठीक है। Physics का सेकंड पेपर है और Physics के सेकंड पेपर में हम आपको थर्ड और फोर्थ यूनिट करवाने वाले हैं। कौन सी? थर्ड और फोर्थ यूनिट करवाने वाले हैं। तो हम आपके लिए बता दें, इसकी फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो है हमने वीडियो भाग वन में करवा दी है और थर्ड और फोर्थ यूनिट जो है वो वीडियो भाग टू में करवाने वाले हैं, ठीक है। वीडियो भाग टू में हम थर्ड और फोर्थ यूनिट करवाने वाले हैं और वीडियो भाग वन में जो है हम फर्स्ट और सेकंड यूनिट करवा चुके हैं, ठीक है। तो लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली है। वेरी वेरी Important Question लाए आपके लिए इस वीडियो में, ठीक है। वेरी वेरी Important Question है। तो देखेंगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे, जल्दी से शेयर, शेयर करेंगे क्लास को। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। और बच्चों इसकी पीडीएफ जो है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप पीडीएफ को वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ को वहां से डाउनलोड कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। और वेरी Important Question है, पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाली है, ठीक है। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे। लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है, तो कौन से नहीं है लौह चुंबकीय पदार्थ, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या होगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, ऑप्शन नंबर the platinum, platinum हमारा राइट आंसर होगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्यूरी का नियम x equal to C upon two लागू होता है, जल्दी से बताएंगे किसके लिए लागू होता है, जल्दी से कौन सा ऑप्शन रहेगा इसमें से। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, अनुचुंबकीय पदार्थ के लिए लागू होता है, अनुचुंबकीय पदार्थ के लिए लागू होता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बच्चों, किसी अनुचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति होती है, जल्दी से बताएंगे किसी अनुचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति होती है, राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा अल्प तथा धनात्मक, अल्प तथा धनात्मक इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति होती है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वही क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, अल्प तथा ऋणात्मक, अल्प तथा ऋणात्मक इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे, पी वेक्टर तथा ई वेक्टर से सही संबंध है, पी वेक्टर तथा ई वेक्टर में सही संबंध है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वह क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, P vector equal to X epsilon zero E vector, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, विस्थापन सदिश डी वेक्टर विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर तथा परावैद्युतांक के में संबंध, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बारह रहेगा, D vector equal to K E vector, D vector equal to K E vector, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बारह, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, परावैद्युत पदार्थ नहीं है, परावैद्युत पदार्थ नहीं है, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा पारा, पारा इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, ऑप्शन नंबर दा पारा इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, संधारित्र में परावैद्युत के प्रभाव हैं, संधारित्र में परावैद्युत के प्रभाव हैं, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसमें कौन सा रहने वाला है, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहने वाला है, धारिता बढ़ जाती है, ठीक है। क्या है, संधारित्र के परावैद्युत के प्रभाव से धारिता बढ़ जाती है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निर्वात के लिए वैद्युत प्रवृत्ति होती है, निर्वात के लिए वैद्युत प्रवृत्ति होती है, विद्युत प्रवृत्ति होती है, राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका? तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, जीरो शून्य होती है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला next question, B vector H vector, B vector A comma H vector व एम वेक्टर में निम्न में से कौन सा संबंध होता है, निम्न में से कौन सा संबंध होता है? तो राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें से, राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, B vector equal to mu zero bracket में H vector plus M vector, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है किसी चुंबकीय छड़ के बाहर होता है, किसी चुंबकीय छड़ के बाहर होता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें से, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, M vector equal to zero, M vector equal to zero हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला next question, delta delta D vector equal to P आधारित है, किस पर आधारित है, किसके नियम पर आधारित है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा, किसके नियम पर आधारित है, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से। ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट रहेगा, गॉस का नियम, ठीक है, गॉस का नियम हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्रुवीय अणु है, ध्रुवीय अणु है, तो राइट आंसर कौन सा रहेगा, ध्रुवीय अणु कौन सा होता है, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से। तो आया ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सा, H two O, H two O क्या है, एक ध्रुवीय अणु है, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला next question, C H C L three उदाहरण है, C H C L three ये उदाहरण है, किसका उदाहरण है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर किसका रहेगा, राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें से? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ध्रुवीय अणु का उदाहरण है, किसका है, ध्रुवीय अणु का उदाहरण है, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, धन व ऋण आवेशों का गुरुत्व केंद्र संपाती नहीं होता है, गुरुत्व केंद्र संपाती नहीं होता है, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से कौन सा ऑप्शन राइट रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वही करेगा ऑप्शन नंबर द एन एच थ्री में, एन एच थ्री में हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्रुवण वेक्टर पी वेक्टर का मात्रक है, ध्रुवण वेक्टर पी वेक्टर का मात्रक है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर, कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? यदि एक संधारित्र में वायु के स्थान पर परावैद्युतांक के के परावैद्युत पदार्थ को रख दिया जाए तो संधारित्र की धारिता, तो संधारित्र की धारिता कैसी हो जाएगी? जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका? इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा, ठीक है, के गुना बढ़ जाएगी, तो इसकी संधारित्र की धारिता के गुना बढ़ जाएगी, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बाईस, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, विस्थापन वेक्टर डी वेक्टर का मात्रक होता है, विस्थापन वेक्टर डी वेक्टर का मात्रक होता है, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है, कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर, कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है आपकी स्क्रीन पे? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, परावैद्युत में प्रेरित आवेश ए तथा मुक्त आवेश क्यू में संबंध होता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी से बताएंगे, सॉरी, परावैद्युतांक प्रेरित आवेश क्यू डैश तथा मुक्त आवेश क्यू में संबंध होता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द हमारा राइट रहेगा, Q back Q dash equal to Q bracket में one minus one upon K, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पदार्थ की वैद्युतशीलता 35.4 point four into ten to power minus twelve coulomb square प्रति न्यूटन मीटर है, न्यूटन मीटर स्क्वायर है, उस पदार्थ का परावैद्युतांक ज्ञात कीजिए। तो उस पदार्थ का परावैद्युतांक कितना हो जाएगा, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा फोर, ठीक है, फोर हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है आपकी स्क्रीन पे बच्चों, आणविक ध्रुवणता का का क्लासियस मोसोटी संबंध है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका कौन सा रहेगा, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहने वाला है, alpha equal to three epsilon zero K minus one upon N K plus two, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई पदार्थ लौह चुंबकीय है तथा चुंबक इसको तथा चुंबक इसको कैसी करती है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या होगा इसका। तो चुंबक इसको ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, तीव्र आकर्षित करती है, चुंबक क्या करती है, तीव्र आकर्षित करती है, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया आपकी स्क्रीन पे, अति अतिचालक होते हैं, अतिचालक होते हैं, क्या होते हैं अतिचालक, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है, राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट रहेगा, प्रतिचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लौह चुंबकीय पदार्थ कामा अनुचुंबकीय हो जाते हैं, यानी कि लौह चुंबकीय पदार्थ अनुचुंबकीय हो जाते हैं किस पर? जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका? तो ऑप्शन नंबर द इसका राइट रहेगा, क्यूरी ताप पर। किस पर हो जाते हैं? क्यूरी ताप पर हो जाते हैं, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकन तीव्रता एम का ऐसा ही मात्रक है, चुंबकन तीव्रता एम का ऐसा ही मात्रक है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा। तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, एम्पियर प्रति मीटर, एम्पियर प्रति मीटर इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है स्थायी चुंबक के लिए चुनते हैं, स्थायी चुंबक के लिए चुनते हैं, क्या चुनते हैं जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें से, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो ऑप्शन नंबर सात इसका राइट आंसर रहने वाला है, लौह चुंबकीय पदार्थ चुनते हैं। कौन सा चुनते हैं? लौह चुंबकीय पदार्थ, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे का क्यूरी ताप है, तो लोहे का क्यूरी ताप है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बारह रहेगा, सात सौ डिग्री सेल्सियस, सात सौ डिग्री सेल्सियस ये इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बारह, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ यूनिट हम आपको पहले ही बता चुके हैं, वीडियो भाग टू में थर्ड और फोर्थ यूनिट करवाने वाले हैं, ठीक है। तो फोर्थ यूनिट देखते हैं, फोर्थ यूनिट का पहला क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन की तरफ बढ़ से, बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे, जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे बच्चों, लाइक करेंगे, लाइक करना बिल्कुल ना भूलेंगे बच्चों, ठीक है, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या दिया है हमारा, क्वेश्चन दिया है दृश्य प्रकार है, दृश्य प्रकाश है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, दृश्य प्रकाश है, कौन सा राइट आंसर रहेगा इसका? तो ऑप्शन नंबर आ इसका राइट रहेगा, वैद्युत चुंबकीय तरंग इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकन तीव्रता एम तथा चुंबकन क्षेत्र एच में सही संबंध है, सही संबंध है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो ऑप्शन नंबर बाई इसका राइट रहेगा, M equal to X upon H, M equal to X upon H, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, पदार्थ की सापेक्षिक पारगम्यता म्यू आर व चुंबकीय प्रवृत्ति एक्स एम में संबंध होता है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहने वाला है, mu R equal to one plus X M, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत चुंबकीय तरंगों में ऊर्जा प्रवाह की दिशा है, ऊर्जा प्रवाह की दिशा कौन सी है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा, ई वेक्टर व बी वेक्टर दोनों के लंबवत दिशा में, ई वेक्टर व बी वेक्टर दोनों के लंबवत दिशा में, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है किसी चालक में विद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र वेक्टरों के बीच कालांतर होता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा, राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों।
तो ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, pi upon four, pi upon four, pi upon four हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय स्केलर विभव का व्यंजक है, चुंबकीय स्केलर विभव का व्यंजक है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा? तो ऑप्शन नंबर बाईस का राइट रहेगा, phi equal to mu zero I omega upon four pi, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, अपॉन फोर पाई हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पर दिया है, संचरण केवल उन विद्युत चुंबकीय तरंग सिग्नल के परावर्तन द्वारा संभव है जिसकी जिसकी तरंग दैर्ध्य हो, कैसी हो तरंग दैर्ध्य, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका। तो राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, जिसकी तरंग दैर्ध्य, जिसकी लघु तरंग दैर्ध्य हो, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन संभव नहीं है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन संभव नहीं है, तो जल्दी से बताएंगे ऑप्शन नंबर द हमारा राइट रहेगा बच्चों, ठीक है, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट रहेगा, जल से कांच में जाती तरंग का, जल से कांच में जाती तरंग का ये नहीं है, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, आयन मंडल, आयन मंडल की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई है, आयन मंडल की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है, वाह, ठीक है, ऑप्शन नंबर वाह हमारा राइट आंसर रहने वाला है, 80 से 300 किलोमीटर, 80 से 300 किलोमीटर ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर वाह, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निर्वात में वैद्युत चुंबकीय तरंग का वेग होता है, निर्वात में वैद्युत चुंबकीय तरंग का वेग होता है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, तो ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा C equal to one upon under root mu zero epsilon zero, ठीक है, म्यू जीरो एप्सिलॉन जीरो ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पॉइंटिंग, पॉइंटिंग वेक्टर का एसआई मात्रक होता है, पॉइंटिंग वेक्टर का एसआई मात्रक होता है, कितना होता है, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, बाट मीटर, बाट प्रति मीटर स्क्वायर, बाट प्रति मीटर स्क्वायर ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पे कौन सा रहने वाला है, स्किप दूरी, ठीक है, स्किप दूरी निर्भर नहीं करती है, स्किप दूरी निर्भर नहीं करती है, तो किस पर निर्भर नहीं करती है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहने वाला है, प्रेषित व अभिग्राही के बीच की दूरी पर, प्रेषित व अभिग्राही के बीच की दूरी पर निर्भर नहीं करती है, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत चुंबकीय तरंग के लिए आयनित माध्यम व्यवहार करता है, वैद्युत चुंबकीय तरंग के लिए आयनित माध्यम व्यवहार करता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, विरल माध्यम के समान, विरल माध्यम के समान ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? फैराडे प्रभाव में घूर्णन कोण निम्न संबंध द्वारा द्वारा दिया जाता है, ए इक्वल टू बर्डेट नियतांक, ठीक है। तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसमें से राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? राइट आंसर बताएंगे जल्दी से। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह करेगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, theta equal to, theta equal to A V I, A V L, ठीक है, ए वी एल, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, tan theta equal to mu, mu two upon mu one है, तो जल्दी से बताएंगे क्या है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है बच्चों। बच्चों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है सभी बच्चे बताएंगे, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, ब्रूस्टर का नियम, ब्रूस्टर का नियम ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ब्रूस्टर का नियम हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों। जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे बच्चों, सभी बच्चे जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे और लाइक करते रहेंगे, क्लास को शेयर करते रहेंगे और जल्दी से वीडियो को लाइक करते रहेंगे। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों। वेरी Important Question है, लास्ट तक देखिएगा पूरी वीडियो को, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली है। वेरी वेरी Important Question आए आपके लिए इस वीडियो में, ठीक है। तो लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा बच्चों। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोज एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। तो देखेंगे बच्चों अगला नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पर रहने वाला है वैद्युत, ठीक है, वैद्युत चुंबकीय तरंगों का आविष्कार किया था, तो किसने किया था वैद्युत चुंबकीय तरंगों का आविष्कार, जल्दी से बताएंगे। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बा मैक्सवेल ने किया था, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत चुंबकीय तरंग है, वैद्युत चुंबकीय तरंग है, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? इसका इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, एक्स किरण, एक्स किरण हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत वेक्टर ई वेक्टर का स्पर्शीय घटक अंतरापृष्ठ पर, अंतरापृष्ठ पर कैसा रहता है, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर कौन सा होगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, सतत रहता है, कैसा रहता है? सतत रहता है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, वैद्युत चुंबकीय तरंग की नैज प्रतिबाधा निम्न के द्वारा दी जाती है, निम्न के द्वारा दी जाती है, तो राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है, इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह करेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, mu omega upon K, mu omega upon K हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, म्यू ओमेगा अपॉन के हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है, वैद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है, तो इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे। इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है, इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर आठ, ठीक है, निर्वात में अधिकतम, निर्वात में अधिकतम होता है, इसका वेग कैसा होता है, निर्वात में अधिकतम होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश की एक किरण की आवृत्ति six into ten to power fourteen H Z है, यदि यह वन पॉइंट फाइव अपवर्तनांक के माध्यम से संचरण करे तो इसकी आवृत्ति होगी कितनी होगी, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, six into ten to power forty H Z, ठीक है, फोर्टी एच जेड, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, ऑप्शन नंबर सात हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, बरडेट नियतांक का मात्रक है, बरडेट नियतांक का मात्रक है तो कौन सा है, जल्दी से बताएंगे। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द रहेगा, ठीक है, मिनट टेस्ला की पावर माइनस वन, मीटर की पावर माइनस वन, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर the, option number the हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत चुंबकीय तरंग में दोलन करते समय, दोलन करते वैद्युत क्षेत्र ई वेक्टर तथा चुंबकीय क्षेत्र बी वेक्टर में संबद्ध होता है, तो जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा जे बताएंगे सभी बच्चे, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ब, ठीक है, ऑप्शन नंबर ब हमारा राइट रहेगा, E equal to C B, E equal to C B हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ब, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पर दिया है, आयन मंडल में होते हैं, तो आयन मंडल में होते हैं, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, आयन मंडल में होते हैं। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा रहेगा, समान संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन तथा धन आयन, ये होते हैं, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉइंटिंग वेक्टर है, पॉइंटिंग वेक्टर है, कौन सा है पॉइंटिंग वेक्टर, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, E vector into H vector, E vector into H vector, ये जो है वो क्या है, पॉइंटिंग वेक्टर है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मुक्त मुक्त आकाश में विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है, मुक्त आकाश में विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें से। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, प्रकाश की चाल के बराबर, प्रकाश की चाल के बराबर, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी समतलीय वैद्युत चुंबकीय तरंग जिसमें वैद्युत धारा ई वेक्टर तथा चुंबकीय क्षेत्र एच वेक्टर है, तो E vector into H vector ऊर्जा प्रवाह की दिशा बताता है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे।
तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आ, तरंग प्रवाह की दिशा में। तरंग प्रवाह की दिशा में ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पे दिया है, वैद्युत चुंबकीय तरंग में तरंग प्रतिबाधा है, ठीक है, तरंग प्रतिबाधा है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा? तो जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा रहेगा E vector upon H vector, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, E vector upon H vector हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला next question, next question, next question देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हमारा, चुंबकीय प्रवृत्ति का मात्रक है, तो चुंबकीय प्रवृत्ति का मात्रक कौन सा है जल्दी से बताएंगे। इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों हमारा, हमारा बच्चों राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें? तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ऑप्शन नंबर दा यानी कि कोई मात्रक नहीं, इनमें से कोई सा मात्रक नहीं होगा, ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जल प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें से। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का बच्चों, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, ताप पर निर्भर नहीं करती है, ताप पर निर्भर नहीं करती है हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, ताप पर, ताप पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है। तो वेरी Important Question है बच्चों, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, वेरी वेरी Important Question है, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली है, ठीक है। तो बच्चों और आपके लिए बता दें, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। और बच्चों इसकी पीडीएफ जो है हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगी, साथ साथ में इंग्लिश वाले स्टूडेंट उसको देखते रहिएगा पीडीएफ को, ठीक है। पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं आप लोग, ठीक है। और जल्द ही हम अपना एक ऐप लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। उस ऐप का लिंक जो है वो हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप जो है लिंक पे क्लिक करके पीडीएफ लिंक पे क्लिक करके जो है और आप ऐप्स को Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें आपके लिए पीडीएफ्स वगैरह सभी प्रोवाइड करवाई जाएंगी, ठीक है। वेरी वेरी Important Question रखे जाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वेरी Important Question है इसमें, ठीक है। तो जय हिंद बच्चों, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।